नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज से चैत्र नवरात्रि की शुरुआत। चैत्र नवरात्रि चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से शुरू होती है। इस साल 2 अप्रैल शनिवार से नवरात्रि की शुरुआत हो रही है, जो पूरे नौ दिनों तक चलेगी। नौ दिनों में विशेष योग बनेंगे। माँ भगवती की साधना के लिए उत्तम चैत्र नवरात्र 2 अप्रैल से शुरू होंगे। घट स्थापना सुबह छः बजकर दस मिनट से लेकर ग्यारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक अति शुभ रहेगा। वहीं प्रथम दिन शैलपुत्री का पूजा होगा। प्रतिपदा को शनिवार होने से पूरा साल सर्वश्रेष्ठ होगा। इस बार नवरात्रि में माँ दुर्गा घोड़ा पर सवार होकर आएंगी। वहीं माँ दुर्गा की विदाई भैंस पर होगी। जब माँ दुर्गा घोड़े पर सवार होकर आती है तो युद्ध और विभीषिका जैसे हालात बनते हैं। वहीं माँ दुर्गा भैंसे की सवारी से प्रस्थान करती है तो देश में रोग, कष्ट, प्रकृति प्रकोप का प्रभाव बढ़ते बढ़ता है। तीन अप्रैल से मिलेगी गर्मी से राहत, छाए रहेंगे बादल। Jharkhand में पिछले कई दिनों से अधिकतम तापमान में हो रही वृद्धि और लू से लोगों को तीन अप्रैल से राहत मिलने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक एस सी मंडल ने कहा है कि दो अप्रैल तक Jharkhand के सभी हिस्सों, खासकर गढ़वा, पलामू, चतरा, Kodarma, गिरिडीह आदि इलाकों में भीषण लू चलने की संभावना है। इसे लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी किया है। वहीं फसलों में सिंचाई की व्यवस्था बहाल रखने की सलाह दी गई है। मौसम वैज्ञानिक श्री मंडल ने बताया कि तीन अप्रैल को Jharkhand के देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज, पलामू आदि इलाके में आकाश में बादल छाए रहेंगे, जबकि कहीं-कहीं हल्की बारिश की भी संभावना है। गिर सकती है Hemant सरकार, बीजेपी से दो नेताओं का साठगांठ का आरोप। झामुमो के अंदर राजनीति गर्म है। पार्टी विधायक सीता सोरेन और लोबिन हेम्ब्रम पर भाजपा के संपर्क में होने का आरोप लगा है। दोनों ही विधायकों की शिकायत पार्टी शीर्ष नेतृत्व से की गई है। पार्टी अध्यक्ष शिबू सोरेन और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को दोनों विधायकों की गतिविधियों की जानकारी दी गई। पार्टी के एक दर्जन से अधिक विधायकों ने इनकी शिकायत पार्टी नेता शिबू सोरेन और हेमंत सोरेन से की है। बता दें, शिकायत करने वाले विधायकों का कहना है कि ये दोनों विधायक लगातार संगठन विरोधी गतिविधियों में शामिल रहे हैं। इनकी भूमिका संदेहास्पद रही है। पार्टी नेताओं को बताया गया है कि सरकार गिराने की मुहिम में ये दोनों विधायक पार्टी के निष्कासित पूर्व कोषाध्यक्ष रवि केजरीवाल के संपर्क में भी हैं। सौहार्दपूर्ण वातावरण में मनाए सरहुल पर्व, रांची डीसी। प्राकृतिक पर्व सरहुल को लेकर Ranchi डीसी छवि रंजन की अध्यक्षता में सरना समिति सदस्यों के साथ बैठक हुई। इस मौके पर डीसी ने कहा कि सौहार्दपूर्ण वातावरण में पर्व मनाए पर सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन का हमेशा अनुपालन करें। साथ ही उन्होंने कहा कि विधि व्यवस्था के मामले में रांचीवासी कभी निराश नहीं किया है।
बैठक में Ranchi एसडीओ द्वारा राज्य सरकार की ओर से जारी गाइडलाइन की जानकारी दी गई। इसके तहत शोभा यात्रा में सौ सौ की संख्या में श्रद्धालु निकले। साथ ही शाम छह बजे तक धार्मिक जुलूस को खत्म करने की जानकारी दी गई। Jharkhand में छब्बीस हजार से अधिक दिव्यांगजनों का हुआ रजिस्ट्रेशन। Jharkhand के सीएम Hemant सोरेन के दिव्यांगजनों के लिए चलाया गया विशेष अभियान का असर दिखने लगा है। राज्य के छब्बीस हजार से अधिक दिव्यांगजनों को यूडीआईडी कार्ड उपलब्ध कराने को लेकर पंजीकृत किया गया है। इसके अलावा आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के जरिए अठारह हज़ार छः सौ निन्यानवे दिव्यांग पेंशन के आवेदन का निपटारा भी हुआ है। बता दें, सीएम श्री सोरेन के निर्देश पर पूरे राज्य में विशेष अभियान चलाकर छब्बीस हज़ार सात सौ चौरानवे दिव्यांगजनों को चिन्हित कर जांच के बाद उन्हें यूडीआईडी पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन किया गया है। इसमें सबसे अधिक सर्वाधिक Ranchi के पाँच हज़ार उनहत्तर, वहीं पाकुड़ के इक्यावन सौ सत्रह और हजारीबाग के छब्बीस सौ पैंतीस दिव्यांगजन विशेष अभियान के तहत शिविर में लाभान्वित हुए। ऑफलाइन परीक्षा का बीआईटी मेसरा में विरोध। Jharkhand के Ranchi जिले के बीआईटी मेसरा इंजीनियरिंग कॉलेज के छात्रों ने ऑनलाइन परीक्षा लेने की मांग को लेकर शुक्रवार को विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान छात्र प्रशासनिक भवन के मुख्य गेट पर धरना पर बैठ गए। इस क्रम में प्रबंधन के विरोध में नारे भी लगाए। छात्रों ने कहा कि सभी कक्षाएं ऑनलाइन हुई है और किसी तरह सिलेबस खत्म कर दिया गया है, ऐसे में परीक्षा ऑनलाइन ही ली जाए। इधर कॉलेज की डीयूजीएस डॉक्टर विभा रानी ने बताया कि परीक्षा को लेकर निर्णय लेने का अधिकार प्रबंधन को है। लालू प्रसाद की जमानत याचिका पर हाई कोर्ट में सुनवाई टली। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस अपरेश कुमार सिंह की अदालत में डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी से जुड़े चारा घोटाला के सबसे बड़े मामले में सजायाफ्ता बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री व राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद की ओर से दायर अपील सह जमानत याचिका पर सुनवाई शुक्रवार को टल गई। अदालत ने नहीं बैठने के कारण लालू प्रसाद की याचिका पर सुनवाई नहीं हो पाई। इस मामले में अब 8 अप्रैल को सुनवाई हो सकती है। डॉक्टर अर्चना आत्महत्या मामले का विरोध। Jharkhand में डॉक्टर 2 अप्रैल को करेंगे कार्य बहिष्कार। Ranchi की बेटी डॉक्टर अर्चना की आत्महत्या के विरोध में Jharkhand के डॉक्टर शनिवार 2 अप्रैल को कार्य बहिष्कार करेंगे। सुबह सात से शाम सात बजे तक कार्य का बहिष्कार किया जाएगा। आपको बता दें कि Ranchi की बेटी डॉक्टर अर्चना शर्मा ने राजस्थान के दौसा में आत्महत्या कर ली थी। वह राजस्थान के दौसा स्थित आनंद हॉस्पिटल में स्त्री रोग विशेषज्ञ के रूप में कार्यरत थी। अस्पताल में प्रसव के दौरान 28 मार्च को एक प्रसूता की मौत हो गई थी, जिसके बाद मृत महिला के परिजनों ने डॉक्टर अर्चना और उनके पति पर हत्या का मुकदमा दर्ज कराया था।
बोकारो के जैविक उद्यान में सफेद बाघिन गंगा की मौत। बोकारो सहित समूचे कोयलांचल के वन्य जीव प्रेमियों के लिए पहली अप्रैल दुख भरी खबर लेकर आई है। बता दें, बोकारो के सेक्टर चार स्थित जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान में इकलौती सफेद बाघिन गंगा की दहाड़ अब सुनाई नहीं देगी। सफेद बाघिन गंगा शांत हो गई है। शुक्रवार को सफेद बाघिन गंगा की मौत हो गई। वह लंबे अरसे से बीमार चल रही थी। शुक्रवार को सफेद बाघिन गंगा अपने बाड़े में मृत पाई गई है। Jharkhand में कोरोना के दो नए केस मिले हैं, जबकि नौ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या इकहत्तर है। भारत में तेरह सौ पैंतीस नए केस मिले हैं, जबकि उन्नीस सौ अठारह मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या उनतीस हजार छः सौ निन्यानवे है। पीएम मोदी से केंद्रीय विद्यालय पतरातू की छात्रा ने पूछे प्रश्न। शुक्रवार को प्रधानमंत्री का संवाद कार्यक्रम परीक्षा पे चर्चा का पांचवा संस्करण आयोजित हुआ। इस कार्यक्रम को रामगढ़ स्थित केंद्रीय विद्यालय पतरातू के करीब 800 विद्यार्थियों ने उत्साह से देखा। इस विद्यालय की दसवीं की छात्रा श्वेता को पीएम मोदी से प्रश्न पूछने का मौका मिला। श्वेता ने पीएम मोदी से प्रश्न किया कि मेरी पढ़ाई में प्रोडक्टिविटी रात के समय अधिक होती, पर सब मुझे दिन में पढ़ने को बोलते हैं, मैं क्या करूं? इस पर पीएम मोदी ने कहा, अपने मन की सुनो और अपनी सुविधा के अनुसार पढ़ाई करते रहो। यह बात सुन श्वेता बहुत ही खुश नजर आई। नेतरहाट स्कूल की तर्ज पर डुमरी में खुलेंगे आवासीय विद्यालय। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि करीब 100 करोड़ रुपए की लागत से नेतरहाट स्कूल की तर्ज पर डुमरी विधानसभा क्षेत्र में आवासीय विद्यालय खोलने की योजना है। इसके लिए 15 एकड़ जमीन की तलाश शुरू हो गई है। जमीन मिलते ही टेंडर प्रक्रिया और उसके बाद का कार्य शुरू हो जाएगा। बोकारो जिला अंतर्गत चंद्रपुरा प्रखंड के अलार्गो में बात करते हुए शिक्षा मंत्री श्री महतो ने कहा कि कोरोना काल में बीमार पड़ने से पहले उन्होंने नेतरहाट विद्यालय का दौरा किया था। वहां की शिक्षण व्यवस्था को देख काफी प्रभावित हुए थे। जनशक्ति से जल शक्ति अभियान के तहत बने दो बोरी बांध। जनशक्ति से जल शक्ति अभियान के तहत बनई नदी पर जगह जगह बोरी बांध बनाने का काम किया जा रहा है। इससे नदी का संरक्षण करने के साथ पानी को रोककर गांवों में पानी की समस्याओं को दूर करने की कोशिश की जा रही है। बता दें, नदी बचाओ अभियान के तहत शुक्रवार को मुरहू प्रखंड के जामाटाली माहिल और मुरही पंचायत के अकदा नदी में बोरी बांध का निर्माण किया गया।
Jharkhand युवा सदन के लिए चुने गए प्रणव राज। Jharkhand युवा सदन 3.0 के लिए खिजरी विधानसभा क्षेत्र से धुरवा शर्मा रोड निवासी प्रणव राज को चुना गया है। प्रणव राज ने बीआईटीटी कॉलेज से डिप्लोमा किया है। कॉलेज के समय से ही छात्र राजनीति से जुड़ गए थे। Jharkhand टेक्निकल यूनिवर्सिटी के एनएसयूआई के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। सोशल वर्क में हमेशा आगे रहे। बता दें 14 से 16 मई तक Ranchi में आयोजित युवा सदन में वे शामिल होंगे, जिसमें वह अपने क्षेत्र के अहम मुद्दे को Jharkhand युवा सदन में प्रस्तुत कर हल करने का प्रयास करेंगे। सीआरपीएफ का स्थापना दिवस मनाया गया। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल चौरानवे बटालियन ने शुक्रवार को अपना पैंतीसवां स्थापना दिवस धूमधाम के साथ मनाया। मौके पर बटालियन के खूंटी स्थित मुख्यालय में सुबह श्रद्धांजलि सभा हुई, जिसमें वीर शहीद जवानों को श्रद्धा सुमन अर्पित किया गया। इसके बाद शाम को रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किया गया। यह जानकारी देते हुए सीआरपीएफ चौरानवे बटालियन के कमांडेंट राधेश्याम सिंह ने कहा कि सीआरपीएफ चौरानवे बटालियन की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में भुवनेश्वर में हुई थी। खलारी थाना में रामनवमी व सरहुल को लेकर शांति समिति की बैठक। खलारी थाना परिसर में शुक्रवार को रामनवमी एवं सरहुल पर्व को लेकर शांति समिति की बैठक हुई। अध्यक्षता थाना प्रभारी इंस्पेक्टर फरीद आलम ने की। बैठक में पुलिस उप अधीक्षक अनिमेश नैथानी भी उपस्थित थे। बैठक में डीएसपी ने सरकार द्वारा जारी निर्देश का अनुपालन करते हुए त्यौहार मनाने की अपील की। वहीं थाना प्रभारी ने सरकारी गाइडलाइन की जानकारी देते हुए बताया कि धार्मिक जुलूस को छोड़ कोई भी जुलूस नहीं निकाला जाएगा। शाम छह बजे तक सभी संगठन समाप्त करेंगे धार्मिक जुलूस। पलामू उपायुक्त। पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने जिलावासियों से राज्य सरकार द्वारा जारी कोरोना दिशा निर्देश का पालन करने की अपील की है। बताया गया है कि सरहुल व रामनवमी में सौ सौ के समूह में श्रद्धालु निकल सकते हैं। समूहों के मिलान के स्थान पर श्रद्धालुओं की अधिकतम संख्या एक हज़ार से अधिक नहीं होनी चाहिए। उपायुक्त ने शाम छह बजे तक सभी आयोजकों को धार्मिक जुलूस समाप्त करने का आग्रह किया है। जुलूस में पूर्व रिकॉर्डेड म्यूजिक व डीजे बजाने की सख्त मनाही होगी। जुलूस में शामिल लोग मास्क पहनेंगे व अपना अपना हाथ भी सैनिटाइज करेंगे। उक्त आदेश का उल्लंघन करने वाले व्यक्तियों, प्रतिष्ठानों व संस्थानों के विरुद्ध आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की धारा इक्यावन से 60 के तहत व भारतीय दंड संहिता 1860 के सेक्शन 188 के तहत सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
राज्यपाल से मिली सीता सोरेन, Hemant सरकार पर लगाई बड़े आरोप। राज्य सरकार को अस्थिर करने संबंधित आरोप झेल रही झामुमो की विधायक सीता सोरेन ने कहा है कि वह भाजपा के संपर्क में नहीं है, उन पर लगाए गए आरोप गलत और बेबुनियाद है। झामुमो से निकाले जा चुके रवि केजरीवाल से मेलजोल की शिकायतों में भी कोई सच्चाई नहीं है। शुक्रवार को राजभवन में राज्यपाल रमेश बैस से मुलाकात के बाद मीडिया से मुखातिब सीता सोरेन ने दावा किया कि झामुमो के जिन विधायकों ने उन पर आरोप लगाए हैं वही चार्टर्ड प्लेन से दिल्ली गए थे। हालाँकि बार बार पूछे जाने पर भी उन्होंने विधायकों के नाम नहीं बताए। इतना कहा कि यह छिपने वाली बात भी नहीं है। सीता सोरेन ने राज्यपाल रमेश बैस को ज्ञापन सौंपा, जिसमें उन्होंने राज्य में जमीन लूट आरोप लगाते हुए कहा है कि सरकार इस पर रोक लगाए। सरकार सीधे छात्रों के खाते में देगी पैसा। अभी तक सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा नौवीं से बारहवीं की छात्राओं को ही पोशाक, कॉपी तथा पाठ्य पुस्तकें मिलती थी, लेकिन अब राज्य सरकार ने अब इन कक्षाओं के छात्रों को भी इसका लाभ देने का निर्णय लिया है। इसके लिए राशि डीबीटी के माध्यम से छात्रों के खाते में जाएँगी। अच्छी बात यह है कि स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने वित्तीय वर्ष इक्कीस बाईस के अंतिम दिन गुरुवार को इस योजना की स्वीकृति का आदेश जारी किया, जिससे राशि की निकासी की जा सकती है। देश भर में मशहूर है हजारीबाग का प्रसिद्ध सौ साल पुरानी रामनवमी जुलूस। देश भर में हजारीबाग का रामनवमी प्रसिद्ध है। देश भर में जुलूस नवमी को निकलती है और सब जगह जब संपन्न हो जाता है तो हजारीबाग में दसवीं को जुलूस निकलता है और ग्यारहवीं को संपन्न होता है। जुलूस में शहर के ही नहीं, शहर से 25 किलोमीटर दूर से झांकियाँ शामिल होने आती है। झांकियों से पूर्व यहाँ झंडा शामिल होने आता था। आज शहर में आने वाले झांकियों की संख्या 120 से अधिक हो गई है। बता दें, रामनवमी के जुलूस के लिए मार्ग और समय निर्धारित है। विभिन्न चौक चौराहों का नामांकन भी पुराणों में दर्ज उल्लेख विभिन्न ऐतिहासिक गढ़ के नाम से किया गया है। राज्यपाल ने कुरमाली भाषा की पाँच पुस्तकों का किया लोकार्पण। राष्ट्रीय पुस्तकालय की सलाहकार समिति के सदस्य डॉक्टर राजाराम महतो के नेतृत्व में कुरमाली भाषा के कवि, लेखक और साहित्यकार शुक्रवार को राज्यपाल रमेश बैस से राजभवन में मिले। राज्यपाल ने इस मौके पर गंगाधर मुंडा द्वारा लिखित राजा राम गीतमाला, डॉक्टर मंजय प्रमाणिक द्वारा लिखित पुस्तक खांटी कुरमाली, देवनाथ महतो की पुस्तकें कुरमाली लोक कथा और साहित्यकार, मुक्तिपद महतो की पुस्तक 311 जान केहनी, विंग कमांडर जनेश्वर सिंह की पुस्तकें कुरमाली भाषा के परिक्षेत्र में और प्रोफेसर बी एन प्रमाणिक की कुरमाली कहानी संग्रह का लोकार्पण किया।
Jharkhand में नया शैक्षणिक सत्र अप्रैल से नहीं शुरू होगा। Jharkhand के सरकारी स्कूल में शुक्रवार एक अप्रैल से नया शैक्षणिक सत्र नहीं शुरू हुआ। राज्य सरकार ने वर्तमान शैक्षणिक सत्र को तीन माह बढ़ाने का निर्णय लिया है। कोरोना के कारण लंबे समय तक स्कूलों के बंद रहने के कारण यह निर्णय लिया गया। बता दें, राज्य सरकार ने कक्षा एक से आठ तथा नौवीं एवं ग्यारहवीं के वर्तमान शैक्षणिक सत्र को तीस जून तक बढ़ाने का निर्णय लिया है। इससे इन कक्षाओं का नया सत्र अब एक जुलाई से शुरू होगा। यह सिर्फ एक साल के लिए लागू होगा। राज्य सरकार धीरे धीरे सत्र को पूर्व की अवधि तक लाएगी। इसके तहत अगले साल शैक्षणिक सत्र अप्रैल या मई माह तक हो सकता है। इस तरह इससे अगले साल सत्र नियमित हो जाएगा। इसी महीने लग रहा साल का पहला सूर्य ग्रहण। इस साल 2022 में साल का पहला सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। अप्रैल महीने की 30 तारीख को साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण लगेगा। धार्मिक दृष्टिकोण से सूर्य ग्रहण को अशुभ माना जाता है, क्योंकि हिंदू धर्म में सूर्य को देवता के रूप में पूजा जाता है। सूर्य में ग्रहण का सीधा मतलब इसके क्षय से है, जो आम आदमी के जीवन को नुकसान से जोड़ता है। हालाँकि सूर्य ग्रहण का वैज्ञानिक पक्ष यह भी है कि इसे एक बड़ी खगोलीय घटना के रूप में देखा जाता है। खगोलविदों और ज्योतिषियों की सूर्य ग्रहण 2022 के दौरान सूतक काल पर खास नज़र होती है। आमतौर पर गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के समय खास एहतियात बरतने को कहा जाता है। बुजुर्गों और बच्चों को भी ग्रहण के दौरान घर में ही रहने की सलाह दी जाती है। मॉडल स्कूल में नामांकन के लिए 20 अप्रैल तक करें आवेदन। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल Ranchi ने राज्य के सभी मॉडल विद्यालयों में वर्ष 2022 में नामांकन के लिए सूचना जारी कर दी है। बता दें कि राज्य में नवासी मॉडल विद्यालय संचालित हैं और इसमें छठी कक्षा में नामांकन के लिए आवेदन किया जा सकता है। जारी पत्र में आवेदन जमा करने की तिथि 31 मार्च से 20 अप्रैल तक तय की गई है। गैर आवासीय इस विद्यालय में नामांकन के लिए परीक्षा पूरी तरह से निःशुल्क ली जाएगी। जैक की वेबसाइट से फॉर्म को डाउनलोड किया जा सकता है। जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में जमा हुए आवेदनों को जांच कर जमा करने की अंतिम तिथि 22 अप्रैल है। वहीं जिला शिक्षा पदाधिकारी के कार्यालय से 10 से 13 मई तक प्रवेश पत्र प्राप्त किया जा सकता है और परीक्षा 14 मई को ली जाएगी। Jharkhand में तीन साल बाद हुई तीसरी से सातवीं तक की परीक्षा। Jharkhand में तीन साल बाद तीसरी से सातवीं के बच्चों का स्कूलों में गुरुवार को मूल्यांकन हो सका। पांचवीं से सातवीं के बच्चों ने जहां ओएमआर सीट पर परीक्षाएँ दी, वहीं तीसरी चौथी के बच्चों उत्तर पुस्तिका में ऑब्जेक्टिव सवालों का जवाब लिखा। बता दें, Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद और Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद की ओर से राज्य भर के सभी प्राथमिक और मिडिल स्कूलों में परीक्षा का आयोजन किया गया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.